वैसे मैंने ये चैप्टर पहले करा दिया था, लेकिन दिस इज़ द वीडियो जिसमें हम बहुत जल्दी से क्विक रिवीजन इस चैप्टर का लेने वाले हैं, ठीक है, बहुत शॉर्ट में। और उसके साथ साथ आपको इस चैप्टर का पीडीएफ आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलो स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर को। तो हाउ डू ऑर्गेनिज्म रिप्रोड्यूस का मतलब होता है कि reproduction. हम बेसिकली reproduction के बारे में देखते हैं इसके अंदर कि reproduction किस तरीके से होता है, क्यों होता है किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म का। देखिए लिविंग ऑर्गेनिज्म कितने कैटेगरीज में आप डिवाइड कर सकते हो, दो कैटेगरीज में डिवाइड किए जा सकते हैं, या तो प्लांट्स के अंदर होगा या कोई भी एनिमल्स के अंदर होगा। अब प्लांट्स और एनिमल भी कैसे होते हैं, कोई मतलब लिविंग होने के बाद भी यूनिसेलुलर होता है, एक सेल में पूरी ज़िंदगी जीता है, और कोई मल्टी सेलुलर होता है। तो हम बेसिकली लिविंग ऑर्गेनिज्म को दो पार्ट में डिवाइड करेंगे, प्लांट और एनिमल में। तो इन दोनों के अंदर ही reproduction हम पढ़ने वाले हैं। बेसिकली अगर मैं आपसे क्वेश्चन पूछूं कि reproduction जरूरी ही क्यों है, what is the need of reproduction, तो देखिए किसी भी the reproduction of a new organism from the existing organism, मतलब अभी कोई भी आपके अर्थ के ऊपर कोई एक ऑर्गेनिज्म एग्जिस्ट करता है, अब ये तो है नहीं कि वो ही ऑर्गेनिज्म पूरे जब तक अर्थ रहेगी तब तक वो सर्वाइव कर पाएगा, इसलिए वो अपनी अगली जनरेशन को क्या करता है, अपनी नेक्स्ट ऑफस्प्रिंग्स को या फिर बोल दो जनरेशन को पैदा करता है, रिप्रोड्यूस करता है कि वो पर्टिकुलर स्पीसीज, वो पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म आगे तक चलती रहे, उनकी पीढ़ियाँ चलती रहे, इसलिए reproduction जरूरी है। समझ आ गया? Reproduction essential to for survival of species on this earth, मतलब इस धरती के ऊपर किसी भी स्पीसीज को अगर अपने एग्जिस्टेंस चाहिए होगी तो वो reproduction करेगा ही करेगा, विदाउट reproduction वो पर्टिकुलर स्पीसीज खत्म हो जाएगी। ओके, तो reproduction का मतलब हो गया किसी भी स्पीसीज का आगे पैदा होना, ठीक है, कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म का, ठीक है। अब देखिए कंटिन्यूटी को इंश्योर करता है किसी भी ऑर्गेनिज्म की। घुमा फिरा के बात एक ही है कि अगर reproduction नहीं होगा तो एक पर्टिकुलर स्पीसीज खत्म हो सकती है, अगर आगे की तरफ reproduction नहीं हुआ उस स्पीसीज का। तो तो स्टार्ट करते हैं reproduction बेसिकली कितने टाइप के हम देखते हैं। देखो जितने भी तरीके के reproduction होते हैं उनको बेसिकली हमने दो पार्ट में डिवाइड किया हुआ है। यहाँ पे पहला होता है आपका asexual reproduction. देखिए asexual reproduction का मतलब क्या होता है वो हम डिटेल में देखेंगे, लेकिन थोड़ा सा मैं बता देता हूँ। एसेक्सुअल नाम में ही आ रहा है asexual reproduction, इसका मतलब है कि ऐसा reproduction जिसके अंदर कोई भी सेक्स सेल्स पार्टिसिपेट ना करे, मतलब कि आपके स्पर्म और ओवम पार्टिसिपेट ना करे, खुद की बॉडी से ही ब्रेक डाउन हो होके वो अपनी अगली जनरेशन को पैदा करे, उसको ही बोलते हैं asexual reproduction. नेक्स्ट होता है आपका sexual reproduction. इसके अंदर आपकी सेक्स सेल्स पार्टिसिपेट करती हैं, एक मेल होता है एक फीमेल होता है, वो मिलता है फिर नई जनरेशन मिलती है। तो इस तरीके से हम दोनों के दोनों को डिटेल में देखने वाले हैं। तो पहले देखते हैं हम asexual reproduction के बारे में। देखिए asexual reproduction में क्या होता है कि एक सिंगल पेरेंट होता है, यहाँ पे मेल फीमेल वाला झंझट नहीं होता, सिर्फ एक सिंगल पेरेंट होता है, वो अगली जनरेशन को पैदा करता है। तो यहाँ पे सेक्स सेल्स की नीड नहीं होती है, तो आप बोलते हो this is a asexual reproduction. Okay, तो कितने तरीके के होते हैं asexual reproduction? यहाँ पे हम टाइप्स ऑफ asexual reproduction में देखेंगे। पहला होता है आपका फिशन। फिशन का मतलब क्या होता है? फिशन का मतलब हम डिटेल में अभी देखने वाले हैं, आपको सिर्फ नाम याद रखना है अभी कि टाइप ऑफ कितने तरीके के होते हैं। फिशन होता है, दूसरा होता है बडिंग होता है, स्पोर फॉर्मेशन होता है, उसके बाद में फ्रेगमेंटेशन होता है, उसके बाद में वेजिटेटिव प्रोपोगेशन होता है, उसके बाद में आपका रीजनरेशन होता है। तो ये सारे के सारे वो तरीके हैं जिनमें दो पेरेंट्स की, मेल और फीमेल की जरूरत नहीं पड़ती है। यहाँ पे सिर्फ एक ही ऑर्गेनिज्म अपनी नई जनरेशन को पैदा कर देता है। तो पहले देखते हैं फिशन क्या होता है। देखिए, a unicellular organism split into two or more organism is known as fission. Fission का बेसिकली मतलब है कि कोई भी एक ऑर्गेनिज्म होगा, वो क्या करेगा, अपने आप को ब्रेक डाउन कर लेगा आगे अपनी नई ऑर्गेनिज्म को पैदा करने के लिए। तो फिजन भी दो तरीके के होते हैं। पहला होता है आपका बाइनरी फिजन। देखिए बाइनरी का मतलब क्या होता है, बाई वर्ड का ही मतलब, बाई का मतलब होता है टू, कितने, टू। तो यहाँ पे क्या होगा, आपके कोई भी एक ऑर्गेनिज्म दो पार्ट में, एग्जाम्पल अगर मैं लूँ तो amoeba is the best example for the binary fission. एक अमीबा होता है वो ग्रो होता है, जब वो टाइम के साथ ग्रो होता है तो वो अपने आप को रीजनरेट करना चाहता है, अपने आप को रिप्रोड्यूस करना चाहता है। तो वो अपनी बॉडी को दो पार्ट में डिवाइड करता है। पहले वो किसको डिवाइड करता है, पहले वो अपने न्यूक्लियस को डिवाइड करता है, फिर वो इस तरीके से दो पार्ट में डिवाइड हो जाता है। तो पहले एक अमीबा था, अब दो अमीबा बन गए। तो इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, अपनी बॉडी से एक ही पेरेंट था, यहाँ पे कोई मेल फीमेल का झंझट नहीं था, तो एक ही बॉडी से उसने दो अमीबा प्रोड्यूस कर दिए, ये दो फिर दो को प्रोड्यूस करेंगे। इस तरीके से अमीबा अपने आप को ग्रो करता है, रिप्रोड्यूस करता है। इस प्रोसेस को बोलते हैं binary fission. Okay, this process is known as the binary fission. I hope binary fission का मतलब समझ आ गया होगा। दूसरा फिजन होता है आपका मल्टीपल फिजन। नाम से ही समझ आ रहा है कि यहाँ पे जो ऑर्गेनिज्म है वो दो में नहीं डिवाइड होता, डिवाइड तो होता है लेकिन मल्टीपल ऑर्गेनिज्म में डिवाइड होता है। ठीक है, एग्जाम्पल अगर लूँ तो मैं ले सकता हूँ यहाँ पे प्लाज्मोडियम। प्लाज्मोडियम फिजन करता है लेकिन बाइनरी फिजन नहीं करता। कौन सा फिजन करता है, मल्टीपल फिजन करता है। क्या होता है मल्टीपल फिजन में, इट विल डिवाइड, इसके न्यूक्लियस बहुत सारे पार्ट्स में डिवाइड होते हैं, बहुत सारे न्यूक्लियस में डेवलप होते हैं, तब फिर ये बर्स्ट होता है, टूटता है, फिर वो जितने भी न्यूक्लियस बने हैं वो नए प्लाज्मोडियम बन जाते हैं। तो ये होता है आपका multiple fission. Next is budding. Budding में भी क्या होता है, यहाँ पे भी मेल फीमेल की जरूरत नहीं है। This is also an example of asexual reproduction. इसके अंदर मैं यहाँ पे जूम करके आपको दिखाता हूँ। देखो ये बुकिश लैंग्वेज आप पढ़ सकते हो, लेकिन मैं बहुत इजी लैंग्वेज में, ये एक हाइड्रा का एग्जाम्पल है। ये अपने आप में क्या है, एक हाइड्रा है। दिस इज व्हाट हाइड्रा. क्या करता है हाइड्रा, देखिए इसको मैं जूम करता हूँ थोड़ा सा। यहाँ पे अगर हम जूम करके इसको दिखाएंगे तो ये कुछ ऐसा दिखेगा। देखो हाइड्रा क्या करता है, हाइड्रा खुद की बॉडी से एक छोटा सा पार्ट डेवलप करता है, वो पार्ट डेवलप होता जाता है, डेवलप होता जाता है और वो नए हाइड्रा की फॉर्म में आ जाता है। जैसे वो नए हाइड्रा की फॉर्म में आता है तो टूट जाता है, टूट के ये जो पुराना हाइड्रा था उसने नए हाइड्रा को बना दिया। तो बेसिकली हम बोल सकते हैं कि अपनी बॉडी से ही नए हाइड्रा, हाइड्रा को जन्म देना, इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं आप बडिंग। तो बड एक शब्द आता है यहाँ पे, B U D, buds. Bud क्या होता है, जब हाइड्रा की बॉडी से ये जो पार्ट निकल रहा था इस पार्ट को ही हम बोलते हैं बड, और इस प्रोसेस को हम बोलते हैं क्या, this process is known as budding. समझ आ गई बात।
नेक्स्ट चलते हैं आगे, स्पोर फॉर्मेशन। देखिए स्पोर फॉर्मेशन बहुत ईजी है। ये कहाँ होता है? ये मैक्सिमम फंगल, जब फंगस अपने आप को डेवलप करने के लिए स्पोर फॉर्मेशन का ही यूज करती है। ब्रेड के ऊपर लगी हुई जो फंगस देखते हो वो फंगस पहले छोटी सी होती है, फिर वो इंक्रीज होती है। पहले मान लो ये आपकी ब्रेड है, ये आपने रख दी, पहले छोटी सी एक थोड़ी सी जगह फंगस लगेगी, फिर दो दिन बाद बहुत ज़्यादा जगह, फिर तीसरे दिन बाद फोर पूरे ब्रेड पे लग जाएगी। तो ऐसा क्यों होता है? जब कोई भी एक फंगस अपने आप को डेवलप करती है, पूरी ब्रेड पे अपने आप को स्प्रेड कर लेती है बिकॉज ऑफ स्पोर फॉर्मेशन। ये होता कैसे है? ये ऐसे होता है, देखो ध्यान से क्या होता है। यहाँ पे ये एक ब्रेड का पीस मैंने ले लिया, ठीक है। स्पोर क्या होते हैं? स्पोर कुछ इस तरीके से दिखने वाले छोटे-छोटे पार्टिकल्स या बंडल्स होते हैं। इनके अंदर यहाँ पे स्पोर फंसे होते हैं, मतलब कि इनका एक तरीके से बीज फंसा होता है। ये मैच्योर होते हैं फिर बस्ट होते हैं। लेट मी जूम अगेन। फिर क्या होता है, ये मैच्योर होते हैं फिर वो बस्ट होते हैं, ये फट जाते हैं। फटने के बाद यहाँ से स्पोर निकलते हैं। स्पोर दोबारा से ब्रेड के ऊपर जाते हैं, उनको वही क्लाइमेट मिलता है जो चाहिए होता है, फिर दोबारा से ग्रो करते हैं। तो this is called the spore formation और ये भी एक एसेक्सुअल का टाइप है। तो I hope you got the point कि स्पोर फॉर्मेशन किस तरीके से होता है। नेक्स्ट मूव करते हैं हम आपका रीजनरेशन। देखिए रीजनरेशन का मतलब होता है कि कोई भी एक लिविंग ऑर्गेनिज्म है, कोई भी एक लिविंग ऑर्गेनिज्म है। बेस्ट एग्जांपल मैंने यहाँ पे प्लेनेरिया लिया है। रीजनरेशन आप बोल सकते हो कि आपने प्लेनेरिया को अगर काट दिया, चक्कू लिया, प्लेनेरिया को काट दिया, तो मान लो प्लेनेरिया को तीन टुकड़ों में आपने काट दिया, तो जिस जिस पार्ट को उसने मिस किया है, मतलब उसके जो हेड है उसने नीचे वाले पूरे के पूरे पार्ट को आपने काट के अलग कर दिया, तो नीचे वाला पार्ट अपने आप डेवलप हो जाता है। बीच वाले पार्ट को काट के अलग किया है तो ऊपर वाला और नीचे वाला पार्ट अपने आप डेवलप हो जाता है। ये एग्जाम्पल आपने कहीं ना कहीं और देखा होगा, पता है कहाँ देखा होगा? जो छिपक छिपकली जो होती है ना, छिपकली आपने देखी है, वो क्या करती है अपने आप को डेवलप कर, उसकी पूंछ को काट दोगे, आपको टेल को काट दोगे तो वो अपनी टेल को अपने आप क्या कर लेती है, ग्रो कर लेती है। ओके, तो this is called the regeneration. मतलब किसी भी बॉडी पार्ट को काट दो, वो बॉडी पार्ट दोबारा से डेवलप हो जाता है, वो ऑर्गेनिज्म मतलब जिंदा रहता है। तो इसको ही बोलते हैं रीजनरेशन। तो बेस्ट एग्जांपल इसका प्लेनेरिया होता है। Planaria can be divided into three parts, four parts, six part. दोबारा से जिन पार्ट को आपने मिस किया या काट दिया है वो दोबारा से डेवलप हो जाते हैं। This is called the regeneration. I hope you got the point. The next is the fragmentation. What is the meaning of the fragmentation? देखो फ्रेगमेंटेशन क्या होता है, इसके अंदर क्या होता है, उसके अंदर तो बॉडी पार्ट ही डेवलप हो रहा था, ठीक है, लेकिन फ्रेगमेंटेशन में क्या होता है कि ये फ्रेगमेंट्स में डिवाइड हो जाता है। फ्रेगमेंट्स मतलब बिल्कुल छोटा सा पार्ट भी अगर स्पायरोगायरा का अगर स्मॉल एक रेशा भी, एक फाइबर भी अगर टूट के अलग गिर गया तो वो पूरा का पूरा जो फाइबर है वो कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, नए स्पायरोगायरा में। तो this is called the fragmentation. अब आपको ये समझना मुश्किल हो रहा होगा कि what is difference between the regeneration and the fragmentation, तो यही मैं समझाने जा रहा हूँ। देखो रीजनरेशन में क्या होता है कि जिस बॉडी पार्ट को आपने काटा है वो दोबारा से डेवलप हो जाता है, लेकिन फ्रेगमेंटेशन में एक, एक स्पायरोगायरा अगर छोटे से फ्रेगमेंट्स में भी टूटता है, छोटा सा एक फ्रेगमेंट भी टूटता है स्पायरोगायरा का, then it will develop into a new spirogyra. This is called the fragmentation. Next is the vegetative propagation. Vegetative propagation क्या होता है, इसके अंदर, अ, ये भी एक तरीका का asexual reproduction है। यहाँ पे कोई भी, अ, ये प्लांट्स के अंदर होता है, ये इसके अंदर होता क्या है बेसिकली, देखो प्लांट्स को ग्रो करने के लिए बीज की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन वेजिटेटिव प्रोपोगेशन एक ऐसा मेथड है, ऐसा, ऐसा तरीका है जिसमें आपको बीज की ज़रूरत नहीं पड़ती है, विदाउट सीड, विदाउट एनी, आप बोल सकते हो कि, अ, मेल और फीमेल के वजह से ही आप नए प्लांट को ग्रो कर सकते हो। कैसे कर सकते हैं, देखो ब्रायोफाइलम या ब्रायोफिलम भी बोलते हैं, आप कैसे भी प्रोनाउंशिएट कर लो। तो इसका जो न्यू ग्रो होता है वो कैसे होता है, देखो इसकी ये क्या है, लीफ है, ये पत्ता है, ठीक है। इसको आप मिट्टी में गाड़ दोगे तो ये जो पत्ते का जो हिस्सा है यहाँ से एक नया प्लांट ग्रो होने लग जाएगा, यहाँ से एक नया प्लांट ग्रो होने लग जाएगा। तो हमको यहाँ पे सीड की जरूरत नहीं पड़ी। तो this is the method which is known as the vegetative propagation. This is also called the asexual reproduction. The next is the artificial propagation of the plant. अब होता है एसेक्सुअल खत्म, अब हम देखेंगे artificial propagation of plant. Basically मतलब क्या है, देखिए ये एक ऐसा तरीका होता है जिसमें आपको बीज की ज़रूरत इसमें भी नहीं पड़ती है और नए प्लांट आ जाते हैं। ये सिर्फ प्लांट के अंदर ही हो सकता है, ऐसा नहीं हो सकता कि किसी इंसान को काटा और नया इंसान बना दिया, ऐसे नहीं हो सकता। लेकिन आर्टिफिशियल प्रोपोगेशन आप प्लांट्स में कर सकते हो, आर्टिफिशियली नया प्लांट ला सकते हो। पहला मेथड होता है कटिंग का। कटिंग में क्या होता है, कटिंग में आप क्या करते हो, एक प्लांट को आपने क्या किया, किसी भी पार्ट को कट किया। आपने कभी ना कभी देखा होगा, जैसे मनी प्लांट तो देखा होगा, मनी प्लांट को हम क्या करते हैं, कट करते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपने मनी प्लांट को कट किया, मनी प्लांट के किसी हिस्से को कट किया और दूसरी जगह पे लगा दिया, तो वो जो हिस्सा था, वो जो पार्ट था, उस पार्ट को दोबारा से हम इजीली एनवायरनमेंट देंगे तो नए पेड़ में, नए, अ, मनी प्लांट में ग्रो हो जाता है। This process is known as the cutting. तो ये क्या है, एक आर्टिफिशियली प्लांट्स को ग्रो करने का एक तरीका है। तो आर्टिफिशियल प्रोपोगेशन का मतलब है आर्टिफिशियली किसी प्लांट को ग्रो करने का एक method. The next is the layering. What is the meaning of layering? ये भी एक तरीका है आर्टिफिशियल प्रोपोगेशन का। ऊपर वाला तरीका था जिसको कटिंग बोला था, ये एक लेयरिंग तरीका है। इसमें क्या होता है, एक प्लांट है मान लो, उस प्लांट का जो पार्ट आपकी ज़मीन को टच करेगा, जो भी पार्ट ज़मीन को टच करेगा, वहाँ से एक नया प्लांट ग्रो होने लग जाएगा, वहाँ से एक नया प्लांट ग्रो होने लग जाएगा। जैसे ये एक प्लांट था, यहाँ पे इसने टच किया इसको, यहाँ जैसे उसको एनवायरनमेंट मिला उसकी स्टेम को दोबारा से एक नया प्लांट आ गया, फिर एक नया प्लांट आ गया। This is called the layering. I hope you got the point कि लेयरिंग क्या होता है, ठीक है। तो नेक्स्ट मूव करते हैं हम ग्राफ्टिंग की तरफ। देखिए ग्राफ्टिंग क्या होता है, ये भी एक आर्टिफिशियल तरीका है किसी भी प्लांट्स को, अ, बिना सीड के ग्रो करने का। इसके अंदर क्या होता है, यहाँ पे आप बिना रूट के नए प्लांट को उगा देते हो।
इसमें बेसिकली होता क्या है, इसमें आ-, कई बार आपने नोटिस किया होगा कि एक ऐसा प्लांट होता है जिसके अंदर नींबू भी आए, आ रहे होते हैं और ऑरेंज भी आ रही होती है। नहीं आ-, देखा तो होता है ऐसा। क्यों ऐसा पॉसिबल हो पाता है? बिकॉज ऑफ ग्राफ्टिंग ऐसा पॉसिबल हो पाता है। क्या होता है इसमें, हम मान लो ये एक एग्जाम्पल लिया है मैंने यहाँ पे, अगर मैंने यहाँ पे एक एग्जाम्पल लूँ कि मान लो ये एक प्लांट था, ये एक लेमन का प्लांट था, ये एक ऑरेंज का प्लांट था, या वाइस वर्सा, आप उल्टा भी ले सकते हो। तो आपने क्या किया, ऑरेंज में लेमन के प्लांट की एक डाली को, एक स्टेम को लगा दिया और दोबारा से इसको एनवायरनमेंट प्रोवाइड किया, बांध दिया, और धीरे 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 क्या होगा, ये दोनों के दोनों क्या देने लगेगा, ये ऑरेंज भी देने लगेगा उसी प्लांट में, और उसी प्लांट में इसमें, आ, आपके लेमन भी मिलने लगेंगे। अब दिमाग में आएगा कि ऐसा हमेशा होता है क्या? नहीं, ये सेम स्पीसीज है ना, सेम जिनकी स्पीसीज टाइप होती हैं वो उनके साथ ही ऐसा आप कर सकते हो। ऐसा नहीं कि एप्पल में आप ऑरेंज उगा दो, ऐसा पॉसिबल नहीं होगा। तो this process is known as the grafting. I hope you got the point. Next होता है कि आर्टिफिशियल वेजिटेशन करने का प्रॉफिट क्या है, एडवांटेजेस क्या है। नए तरीके के हमको प्लांट मिलते हैं, बिल्कुल मिलते हैं, क्योंकि एक ही प्लांट में दो दो फ्रूट्स आ रहे हैं तो नए तरीके के प्लांट्स हुए ना। टाइम कम लगता है, एक तो आपको ग्रो करने में पहले लेमन को पूरा ग्रो करना पड़ता, फिर ऑरेंज को ग्रो करना पड़ता, लेकिन यहाँ पे टाइम भी कम लगता है। आपको केयर भी कम, कम करनी है क्योंकि मैच्योर प्लांट में आप प्लांटेशन कर रहे हो। नेक्स्ट होता है we can get the seedless plant, very nice, this is the good thing. हमें यहाँ पे सीड की वेट नहीं करनी है, बेसिक पॉइंट्स ये थे। नेक्स्ट है आपका एक टिश्यू कल्चर होता है, इससे भी आप नए प्लांट्स, उम, ले सकते हो। कैसे ले सकते हो, इसमें इसके अंदर क्या होता है, फॉर एग्जांपल ये आपका एक कोई प्लांट था, ये कोई प्लांट है, इस प्लांट का कोई ना कोई एक लीफ होगा, है ना, उस लीफ को आपने लिया, उस पत्ते को लिया, पत्ते के अंदर से छोटे-छोटे टिश्यूज निकाल लिए उस प्लांट के, और लैब में ले जाके उसको क्या कर दिया, एक ऐसा एनवायरनमेंट दिया उन टिश्यूज को कि वो टिश्यू ही नए प्लांट में ग्रो होने लग गए। This process is known as the tissue culture. और फिर उसको ले जाके दो-, उनको ले जाके दोबारा से आपने सॉइल में लगा दिया। तो ये होता है टिश्यू से प्लांट लेना, is known as tissue culture. ये लैब का काम है, ठीक है, इसको फील्ड में नहीं लैब में करते हैं। अब हम पढ़ने वाले हैं, पूरा कंप्लीट हुआ आपका, एसेक्सुअल खत्म हुआ, आर्टिफिशियल प्रोपोगेशन खत्म हुआ। Now we will discuss about the sexual reproduction. Sexual reproduction में क्या होता है, sexual reproduction मैंने ऑलरेडी आपको बताया कि ऐसा एक reproduction सिस्टम जहाँ पे एक मेल और एक फीमेल की जरूरत पड़ती है, बोल दो मेल सेक्स सेल और फीमेल सेक्स सेल की जरूरत पड़ती है। Sexual reproduction, reproduction take place the combination of the special reproductive cell called the sex cells. I already told you, यहाँ पे दो होंगे, मेल और फीमेल। तो यहाँ पे क्या होता है, प्लांट्स के अंदर भी होता है ये और एनिमल्स के अंदर भी होता है ये, ठीक है। तो हम दोनों के अंदर ही पढ़ने वाले हैं सेक्सुअल। तो सेक्स सेल्स टू टाइप की होती है, मेल की होती है ऑलरेडी मैंने बताया, फीमेल सेक्स सेल्स होती हैं। देखो sex cells commonly known as the gametes, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको जरा याद रखना। मैं बार बार गैमेट गैमेट शब्द का यूज़ करूंगा तो उसका मतलब कुछ नहीं होता, उसका मतलब होता है मेल गैमेट का मतलब मेल सेक्स सेल और फीमेल गैमेट का मतलब फीमेल सेक्स सेल, बस यही होता है, ठीक है। तो अब क्या होता है कि अगर गैमेट्स मिल जाते हैं, मतलब एक स्पर्म है वो अगर ओवम से मिल गया, कोई भी मेल वाला को किसी भी फीमेल सेक्स सेल से मिल जाता है, उसके बाद में ये दोनों मिलने के बाद में क्या बोलते हैं उसको, उस चीज को बोलते हैं जाइगोट। रिमेंबर दिस, जाइगोट। उस चीज को क्या बोलते हैं, जाइगोट। तो याद रखना है जाइगोट का मतलब क्या होता है, zygote is nothing but the condition of the sex cells जब वो मिल जाते हैं, ठीक है। तो मेल एंड फीमेल जो गैमेट्स मिलने के बाद में जो कंडीशन बनती है उसको जाइगोट बोलते हैं, सिंपल। तो जाइगोट डेवलप होते हैं फॉर्म ऑफ बेबी। तो नेक्स्ट हम देखेंगे sexual reproduction इन प्लांट। पहले प्लांट्स के अंदर देख लेते हैं, then we will see in the animals. तो प्लांट्स के अंदर क्या होता है, देखिए जि-, जितने भी प्लांट जिनमें फ्लावर्स होते हैं ना, फूल जिनमें आते हैं, वो पक्का क्या कर रहे होंगे, एक रि-, reproduction कर रहे होंगे, sexual reproduction कर रहे होंगे। ऐसा ही क्यों? देखो ऐसा इसलिए क्योंकि फ्लावर्स के अंदर ही क्या होता है, सेक्सुअल रिप्रोडक्टिव पार्ट होते हैं। अभी हम डिटेल में देखने वाले हैं। अब क्या होता है कि majority of the plant are bisexual in nature. ऐसा क्या है इसका मतलब? मतलब कि मेजॉरिटी ऑफ प्लांट के जो फ्लावर्स होते हैं उनमें मेल और फीमेल दोनों ही सेक्स ऑर्गन्स और द सेक्स सेल्स प्रेजेंट होती है, ठीक है। आपने देखा होगा अपने चारों तरफ, वहाँ पे आपको मिल जाएगा। जितने भी प्लांट के फ्लावर्स होते हैं वहाँ पे आपको एंथर भी मिलेगा। अभी हम देखेंगे एंथर क्या होता है, स्टिग्मा भी मिलेगा, वो भी देखेंगे क्या होता है। तो बाइसेक्सुअल इन नेचर होता है मैक्सिमम, हर किसी को आप नहीं बोल सकते, but maximum flowers are bisexual in nature. तो function of flower is nothing but the female gametes को इंश्योर करना, फर्टिलाइजेशन के लिए एक जगह देना और सीड को डेवलप करना। नेक्स्ट है आपका पार्ट्स ऑफ फ्लावर। अब देखो, अब डिटेल में देखेंगे। ये एक फ्लावर का कटा हुआ ना, क्रॉस सेक्शनली कटा हुआ एक पार्ट है। इसके एक एक पार्ट को हम डिटेल में देखते हैं। Let me change the colour here. So this is first of all हम देखते हैं ये जो पार्ट आप देख पा रहे हो बीच वाला पार्ट, ये आपका क्या है, फीमेल, फीमेल पार्ट है। किसका, प्लांट का या फ्लावर का फीमेल पार्ट है। इसके अंदर क्या होता है, इसके अंदर ही आपका यहाँ पे सीड डेवलप होता है, ठीक है। और इसको आप मिला के पिस्टल बोलते हो। क्या बोलते हो, P I S T I L, pistil बोलते हो। ये तीन पार्ट में डिवाइड होता है, ये पिस्टल बोल दो या फीमेल बोल दो इसको, ठीक है। फीमेल सेक्स पार्ट या sex organ, female sex organ of plant. ऊपर वाले पार्ट को, इस पार्ट को आप स्टिग्मा बोलते हो। नीचे वाले जो ये लंबा से जो पार्ट दिख रहा है सीधा स्ट्रेट, इसको स्टाइल बोलते हो, S T Y L E. नीचे जो पार्ट है बिल्कुल जहां पे सीड डेवलप होगा उसको आप ओवरी बोलते हो। तो इस तरीके से तीन पार्ट में डिवाइड होता है, ओके। ये तो हो गया फीमेल की बात। अब होता है देखो मेन की बात, मतलब स्टेमिन बोलते हैं, मतलब मेल की बात, ठीक है। तो मेल जो होता है वो ये जो है ये मेल है, ये जो है ये मेल है, ये मेल है, ये मेल है। मेल का जो ऊपर वाला पार्ट होता है इसको हम एंथर बोलते हैं, A N T H E R, anther. नीचे वाला स्ट्रेट पाथ जिस जो इसको पकड़ के रखता है इसको हम फिलामेंट बोलते हैं। I hope you got the point. ये दो ही पार्ट होते हैं मेल के अंदर, एंथर एंड फिलामेंट्स।
एंथर होता है इसके अंदर छोटे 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 इस तरीके से दाने होते हैं, उनको हम पोलन ग्रेन्स बोलते हैं। वो पोलन ग्रेन स्पर्म की तरह काम करते हैं। वो पोलन ग्रेन आपके स्टिग्मा पे जाते हैं, फिर नीचे जाते हैं, नीचे जाने के बाद ओवरी में जाते हैं और वही पोलन ग्रेन सीड में कन्वर्ट होता है। ठीक है, मेरे हिसाब से आपको समझ में आ गया होगा। बची हुई चीजें तो आप जानते ही हो, सेपल, ओव्यूल, स्टॉक, ठीक है, ये सब क्या है, पेटल, पेटल मतलब आपको पता है पंखुड़ियाँ जो होती हैं, है ना, ये तो मेजर क्या है, मेजर चीजें हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ, जिनको मैंने बॉक्स में बंद किया है। ठीक है, आप पेटल याद रखो तो रखो, नहीं तो कोई जरूरी नहीं है। Anther is important, filament is important, stigma and style and ovary is important, जिनके ऊपर मार्क किया है वही इंपॉर्टेंट है, बाकी आपको याद रखना है, रख सकते हो शौक के लिए। नेक्स्ट है आपका step of sexual reproduction in plant, किस तरीके से ये होता है। देखो स्टेप अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे पहला जो प्रोसेस होता है उसको हम बोलते हैं पॉलिनेशन। बेसिकली पॉलिनेशन का मतलब क्या है, देखो पॉलिनेशन का बेसिक जो मतलब मैं आपको समझाना चाहता हूँ वो उसका मतलब है कि पोलन ग्रेन, अब तो आपके दिमाग में आएगा पोलन ग्रेन क्या होते हैं, तो मैंने अभी अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया था कि पोलन ग्रेन क्या होता है। जो एंथर होता है उसके ऊपर छोटे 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 इस तरीके से दाने होते हैं, जो क्या होते हैं हवा की वजह से, पानी की वजह से क्या होते हैं, ट्रांसपोर्ट होते हैं, और ये जो पार्ट है स्टिग्मा, इसके ऊपर जाके बैठ जाते हैं, स्टिग्मा के ऊपर जाके बैठ जाएँगे और स्टिग्मा क्या करेगा, स्टिग्मा से नीचे की तरफ जाएँगे ओवरी की तरफ। तो I hope you got the point कि क्या काम क्या होता है इनका, बेसिक फंक्शन क्या होता है। इस तरीके से ये हवा की वजह से यहाँ से स्टिग्मा के ऊपर जाएँगे और स्टिग्मा इज लाइक थोड़ा चिपचिपा जैसा होता है, यहाँ चिपक जाता है, फिर नीचे जाएगा ये और ओवरी में चला जाएगा स्टाइल के थ्रू, फिर ये सीड में कन्वर्ट हो जाएगा। तो इतना आपको याद रखना है। तो, तो पॉलिनेशन का मतलब होता है पोलन ग्रेन्स का एंटर करना स्टेमिन और स्टिग्मा और कार्पल के थ्रू, और इस तरीके से पहुँच जाना। बस कैसे जाता है ऐसा पॉलिनेशन मतलब आपका पोलन ग्रेन का पहुँचना किस किस वे में, किस किस रीजन से जा सकता है, ये रीजन आपको याद रखना है। किसी भी बर्ड की वजह से, हवा की वजह से, पानी की वजह से पोलन आपका जा सकता है स्टिग्मा तक। ठीक है, तो नेक्स्ट स्टेप क्या होता है, when pollen grain of some flower transfer is called the self pollen. Okay, same flower, okay same flower. अगर जिस फ्लावर का पॉलन है उस फ्लावर के स्टिग्मा पे चला गया, फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन पे चला गया, तो उसको बोल देते हैं सेल्फ, बिल्कुल अपने आप पे ही गया तो सेल्फ पॉलिनेशन। अगर दूसरे पे गया है तो उसको बोलते हैं क्या, क्रॉस पॉलिनेशन। दूसरे फ्लावर पे चला गया दूसरे फ्लावर का, तो is known as cross pollination. Okay, उसके बाद क्या होता है, उसके बाद फर्टिलाइजेशन होता है। फर्टिलाइजेशन शब्द का मतलब ही क्या होता है, देखो फर्टिलाइजेशन शब्द का मतलब एक याद रखना, मेल सेक्स सेल का, मेल सेक्स सेल का फीमेल सेक्स सेल से मिलना कहीं पे भी देखो तो इस प्रोसेस को बोलते हैं fertilization. Remember this, male sex cell जब फीमेल सेक्स सेल से मिलता है तो उस प्रोसेस को फर्टिलाइजेशन बोल देते हैं, चाहे वो इंसानों में हो चाहे वो किसी में भी हो। I hope you got the point कि इसका बेसिकली मतलब क्या है फर्टिलाइजेशन का। Fertilization occur when male gametes, gametes मैंने बताया, sex cell is known as the gametes, meet with male sex cell present in ovule. Okay, next, formation of fruit and seed, the ovary flower develop into the form of seed. Okay, जब फर्टिलाइजेशन हो जाता है उसके बाद में जब डेवलपमेंट होती है वहाँ पे ओवरी में, तो वो जो है वो बीज बनता है, सीड बनता है, और बीज के ऊपर एक कवर आता है जिसको हम फल बोलते हैं, फ्रूट्स बोलते हैं। समझ आ गया? इस तरीके से होता है पॉलिनेशन। जो पॉलन ग्रेन है वो जाते हैं इसके नीचे जाके यहाँ पे डेवलप होते हैं। ये फालतू के नाम याद नहीं रखने हैं आपको, डोंट वरी। अब आते हैं हम एनिमल्स, हमारे अंदर, हमारे अंदर sexual reproduction कैसे होता है। This is very important thing. Okay, देखिए sexual reproduction होने के लिए यहाँ पे भी टू सेक्स सेल्स होती है, मेल सेक्स सेल जिसको हम स्पर्म बोलते हैं, फीमेल सेक्स सेल जिसको हम एग या ओवम बोलते हैं। सबसे पहले स्पर्म की बात कर लेते हैं भाई साहब। तो स्पर्म के जो बॉडी पार्ट्स होते हैं वो तीन पार्ट्स में डिवाइड होते हैं। कौन-कौन से तीन पार्ट्स में? ऊपर वाला पार्ट जिसको हम हेड बोलते हैं, ठीक है सर, बीच वाला पार्ट जिसको हम मिडिल पीस बोलते हैं, और लास्ट वाला पार्ट जिसको हम टेल मतलब पूंछ बोलते हैं। देखो जो हेड होता है उसके यहाँ पे एक्रोसोम होता है। क्या करता है ये एक्रोसोम? एक्रोसोम में डाइजेस्टिव एंजाइम, सेल को देने के लिए कुछ एंजाइम्स होते हैं जिनको हम डाइजेस्टिव एंजाइम कंटेन करने का काम करता है एक्रोसोम। उसके बाद में बीच में होता है न्यूक्लियस, ये इसका काम होता है 23 क्रोमोसोम्स रखना अपने पास। आपको पता है कि स्पर्म के अंदर 23 क्रोमोसोम्स ही होते हैं। ओके, उसके बाद में मिडिल पीस में कॉलर प्रेजेंट होता है जो कि माइटोकॉन्ड्रिया का काम करता है, मतलब पूरी की पूरी स्पर्म को एनर्जी प्रोवाइड करने का काम करता है। This is the power house of sperm. कोई भी पूछे क्या है तो C O double L A R collar, ठीक है। लास्ट में आपका होता है टेल, ये कुछ नहीं होता, ये फिलामेंट होता है, ठीक है। ये फिलामेंट होता है, ये काम क्या करता है? ये काम एक करता है कि जब आपको, जब स्पर्म को मूव करना होता है किसके अंदर, आपके ओवम के अंदर, तो ये जो टेल है वही काम आता है, ये पुश करता है इसको आगे बढ़ने के लिए। तो I hope you got the point, head, middle piece and tail. और हेड पे भी दो पार्ट आपके एक्रोसोम जो कि डाइजेस्टिव एंजाइम को कंटेन करके रखते हैं, न्यूक्लियस 23 क्रोमोसोम्स को रखता है, कॉलर के अंदर माइटोकॉन्ड्रिया मतलब एनर्जी मिलती है, और आप बोल सकते हो टेल एक फिलामेंट की तरह काम करता है जो कि स्विम करने के या बहने के या चलने के या उड़ने के काम आता है, किसके, आपके स्पर्म के। नेक्स्ट होता है ओवम, इसको मेल रिप्रोडक्टिव सेल भी बोलते हैं। इसके अंदर कुछ ज़्यादा है नहीं देखने को, एक इस तरीके से सेल होती है, बीच में न्यूक्लियस होता है, ये स्पर्म आता है और इसके अंदर एंटर करा जाता है, ठीक है, टेल से चलता हुआ मूव करता हुआ इसके अंदर एंटर कर जाता है। एक करता है, एक स्पर्म ही एंटर करता है to produce a only single baby. Okay, next फर्टिलाइजेशन क्या होता है? देखिए फर्टिलाइजेशन आपके यहाँ पे दो तरीके के फर्टिलाइजेशन होते हैं एनिमल्स में। एक होता है आपका हम लोगों के अंदर जिसको बोलते हैं हम क्या, इंटरनल फर्टिलाइजेशन, जो कि बॉडी के अंदर स्पर्म जाएगा और वो ओवम से मिलेगा। एक स्पर्म अंदर जाएगा और वो ओवम के अंदर जाके बेबी प्रोड्यूस करेगा। एक होता है फ्रॉग के अंदर, है ना, मेंढक के अंदर। कैसा होता है, इसको बोलते हैं एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन। ये लोग क्या करते हैं, इनका जो ओवम एंड स्पर्म है वो पानी में छोड़ देते हैं और वो पानी में ही क्या होता है, फर्टिलाइज होता है और फर्टिलाइज होने के बाद बेबी में बन जाता है। तो फ्रॉग एक ऐसा ऐसा एग्जाम्पल है जो पानी में अपना क्या करता है, फर्टिलाइजेशन, जिसको हम एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन भी बोलते हैं। I hope you got the point. Next होता है step in the sexual reproduction. Sexual reproduction के स्टेप कहाँ से शुरू होते हैं? देखो कहाँ से शुरू होगा, सोचो सोचो। आपके सेक्सुअल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन से स्टार्ट होगा ना, मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम से स्टार्ट होगा, बिल्कुल। तो सबसे पहले मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन में स्पर्म बनेगा, वो स्पर्म प्रोसेस होके फिर फीमेल ऑर्गन में जाएगा और ओवम से मिलेगा, तब जाके क्या होगा, reproduction होगा। तो हम स्टार्ट कहाँ से करते हैं, हम करते हैं मेल के टेस्टिस से करते हैं। चलो देखते हैं बातें यहाँ पे किस तरीके से फंक्शन होता है, क्या क्या काम होता है किसका। तो सबसे पहले यहाँ पे आपका मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम जो कि आ जाता है एग्जाम में बनाने के लिए भी, आपको ऐसा बना दोगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक एक इसके चीज़ों के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले जो एक पाउच लाइक स्ट्रक्चर होता है नीचे, इसको हम बोलते हैं स्क्रोटम। इसका काम क्या होता है, ये क्या करता है, टेस्टीज को आउटसाइड मतलब शरीर से बाहर रखने का काम करता है। ऐसा ही क्यों, हमारे टेस्टीज बाहर ही क्यों होने चाहिए? बिकॉज अगर अंदर रहेंगे तो हीट की वजह से स्पर्म बनते ही बाहर निकल जाएगा। इसलिए एक क्लाइमेट प्रोवाइड करने के लिए आपका स्क्रोटम बाहर आउटसाइड बॉडी रखता है उनको। अब उसके बाद में स्क्रोटम के अंदर क्या होता है आपका, नेक्स्ट टेस्टीज। टेस्टीज का मेजर फंक्शन दो होते हैं। पहला फंक्शन होता है आपका आपका टेस्टोस्टेरोन हार्मोन प्रोड्यूस करना और स्पर्म प्रोड्यूस करना, बस दो काम होते हैं, ठीक है, टेस्टीज के। टेस्टीज के यहाँ पे टॉप पे एक या एक तरीके से ट्यूब लगी होती है जिसको हम बोलते हैं एपिडाइडमिस। ओके, एपिडाइडमिस का काम क्या होता है, epididymis is a coiled narrow tube. ये देख रहे हो, ये एक कॉइल्ड नैरो ट्यूब है जो आपके ओपनिंग ऑफ द टेस्टिस पे लगी होती है। ये तीन पार्ट में डिवाइड होती है, आपका हेड, मिडिल पीस और टेल, इस तरीके से ही होती है। ये क्या करती है, ये एक प्रेशर क्रिएट करती है to pressurise the sperm. Sperms को प्रेशर प्रोवाइड करती है जिससे क्या हो सके, बाहर एजुकुलेट हो सके, बाहर निकल सके, ठीक है। तो एपिडाइडमिस एक कॉइल्ड नैरो ट्यूब होती है, आप ऐसे बोल सकते हो। उसके बाद में आता है आपका यहाँ पे प्रोस्टेट, प्रोस्टेट क्या होता है देखो समझो, प्रोस्टेट का बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन है, मतलब है भी नहीं भी। देखिए जब टेस्टिस से स्पर्म निकलता है तो स्पर्म जो होता है वो ज़्यादा मूवेबल नहीं होता है, वो एपिडाइडमिस उसको पुश करवाती है और यहाँ पे ला, लाती है। तो यहाँ पे लाने के बाद प्रोटेस्ट जो आपका प्रोस्टेट होता है वो उसके अंदर प्रोटीन, कुछ एंजाइम्स और बहुत सारा फ्लूइड फॉर्म उसको प्रोवाइड करता है, जिससे वो इजीली मूव करके बाहर जा सके और इजीली ओवम से मिल सके जब वो ओवरी के अंदर जाएगा। तो समझ आएगी बात। तो ये क्या करता है, बोल सकते हो कि एक मीडियम प्रोवाइड करता है, ठीक है। उसके बाद में एक छोटी सी ग्लैंड होती है जिसको हम बोलते हैं यहाँ पे सेमिनल वेसिकल। ये क्या करती है, ये प्रोटीन प्रोवाइड करती है। देखो दो चीजें होती है, एक होता है स्पर्म और एक होता है सीमन। तो स्पर्म तो निकलता है आपका टेस्टिस से, लेकिन जो सीमन बनता है वो सेमी, सेमिनल वेसिकल और प्रो, प्रोस्टेट से क्या लेके प्रोटीन और फ्लूइड कुछ ऐसे एंजाइम्स लेने के बाद में वो सीमन बनता है, है ना। उसके बाद में आपका जो बॉडी, जो आपका ऑर्गन पार्ट है वो है वास डेफरेंस। ये क्या करता है, वास डेफरेंस को आप बोल सकते हो स्पर्म डक्ट, मतलब स्पर्म को सीधा बाहर लाके, ये नली है जो कि आपको जोड़ती है स्पर्म से पेनिस तक बाहर लाने के लिए मदद करती है। आप इस तरीके से पेनिस तक पहुंचाने के, प्रोसेस तक पहुंचाने के लिए, ग्लैंड्स तक पहुंचाने का काम करती है। इतना आप बोल सकते हो, ठीक है। उसके बाद में एक चीज जुड़ी होती है, आपका यूरि, यूरिन का जो ब्लैडर होता है वो उसका रास्ता और आपके स्पर्म या फिर बोल दो सीमन का रास्ता एक ही हो जाता है। तो इसलिए थोड़ा सा इसको देखते हैं यहाँ पे बस। इसके बाद में ये यहाँ होके यूरेथ्रा के थ्रू पेनिस से आउट पाउडर आउटलेट से यहाँ से बाहर निकल जाता है। तो I hope you got the point कि कैसे किस तरीके से टेस्टिस से स्पर्म बना, फिर वो सीमन में कन्वर्ट हुआ, फिर यूरेथ्रा के थ्रू वो बाहर निकल गया। ओके, तो this is the male reproductive organ. अब देखते हैं फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन में पहला जो स्टेप होता है, यहाँ से मान लो स्पर्म आया, ठीक है, तो vagina is a opening starting point. इसके थ्रू दो लेयर्स होती हैं जो कि क्या करती है, एक पास, एक पाथ प्रोवाइड करती है किसको, आपके सीमन को। किसके लिए, जाने के लिए। कौन सी चीज होती है वो, आपका सर्विक्स होता है जो कि एक पासेस प्रोवाइड करता है, पास, पाथ आप बोल सकते हो, जगह, रास्ता प्रोवाइड करता है। उसके बाद अंदर चलते हैं आपके फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन में, तो एक जगह होती है जिसको हम यूट्रस बोलते हैं। यूट्रस के दूसरे नाम से भी जानते हैं, किस नाम से जानते हैं, वोम्ब के नाम से भी जानते हैं। वोम्ब ये क्या काम करती है, जब बेबी प्रोड्यूस होगा तो ये नरिशमेंट प्रोवाइड करेगा। यही वो जगह है जहां पे बेबी अपने आप को डेवलप करेगा।
उसके बाद में क्या होता है, फैलोपियन ट्यूब होती है। ये एक ऐसी ट्यूब होती है जो कि जुड़ी होती है आपके ओवरी से। ओवरी में ओवम प्रोड्यूस होते हैं और ओवम फैलोपियन ट्यूब से होते हुए यहाँ पे आते हैं। तो फैलोपियन ट्यूब आप बोल सकते हो एक ट्यूब होती है जो कि ओवम को, जैसे आपका स्पर्म डक्ट था वैसे ही यहाँ पे एक फैलोपियन ट्यूब है। जैसे वास डेफरेंस पढ़ा था हमने, वैसे ही यहाँ पे एक क्या है, ये फैलोपियन ट्यूब, ट्यूब का काम करते हैं। ओवरी तो पता ही एक ऐसी जगह जहाँ पे ओवम्स बनते हो। I hope you got the point कि इसका काम क्या है। नेक्स्ट मूव करते हैं हम fertilization. This is the important thing जो कि आपको पढ़नी है। देखो ये क्या होता है, यहाँ पे सबसे पहले जो आपका स्पर्म अंदर आया, स्पर्म आपका यहाँ पे यूट्रस तक नहीं रुकता, वो स्पर्म सीधा अंदर आता है फैलोपियन ट्यूब से, यहाँ तक आ जाता है। उसके बाद यहाँ से ओवम निकलता है, ओवम को स्पर्म मिलता है, ठीक है। अब ओवम के अंदर स्पर्म जा चुका है और ये क्या बन चुका है, गैमेट से जाइगोट बन चुका है। गैमेट किनको बोलते हैं, मेल सेक्स सेल। स्पर्म को मेल गैमेट बोलते हैं और ओवम को फीमेल गैमेट बोलते हैं। दोनों मिल जाते हैं तो जाइगोट बोले जाते हैं। तो डे जीरो पे मान लो दोनों मिल गए। अब ये सेल को क्या करेंगे, डेवलप करेंगे, डे वन डे टू, इस तरीके से इनके अंदर फोर सेल, फोर डे फोर पे ये और डेवलप होंगे। इसके बाद में सात दिन के बाद, एक वीक के बाद ये आके यहाँ पे एम्ब्रियो में कन्वर्ट हो जाते हैं, मतलब यूट्रस में आके चिपक जाते हैं, प्लेसेंटा में यहाँ पे कन्वर्ट हो जाते हैं, यूट्रस पे आके चिपक गया ये। अब डेवलप होता रहेगा, ये बेबी डेवलप होता रहेगा, ठीक है। यहाँ पे चिपक गया और अब डेवलप होगा। ये मस्कुलर लेयर्स होती हैं, आप बोल सकते हो, इन पे ही आके बेबी को नरिशमेंट मिलती है यहाँ पे पूरा नाइन मंथ्स तक। तो बेबी जब छः महीने सात महीने के बीच में होता है तो उस कंडीशन में बेबी के हाथ और पैर विजिबल होते हैं, उस कंडीशन को बेबी को बोला जाता है फीटस। तो यहाँ पे दो तीन टर्म आई हैं, पहला तो आया है आपका गैमेट, जाइगोट, एम्ब्रियो और फीटस। तो आपको पता है गैमेट्स तो होते हैं सेक्स सेल्स, जाइगोट जब मिलने के बाद जाइगोट बोला जाता है, एम्ब्रियो जब ये प्लेसेंटा पे आ जाते हैं, लेकिन जब वो बेबी के हाथ पैर विजिबल होते हैं उसको हम फीटस बोलते हैं। तो ये टर्म्स आपको याद रखनी है जरा। अब अब हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट पार्ट पार्ट की। कुछ ये तो हो गया reproduction तो खत्म हो चुका है। अब हम कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें इनसे जुड़ी हुई पढ़ लेते हैं जिनको हम बोलते हैं सेक्सुअल साइकिल या फिर मेंस्ट्रुएशन। मेंस्ट्रुएशन क्या होता है, फीमेल के अंदर, फीमेल के अंदर, फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन के अंदर क्या होता है कि हर एक 28 डेज में एक साइकिल होती है जिस जिसके अंदर क्या होता है कि ओवम प्रोड्यूस होता है। ओवम को जब स्पर्म नहीं मिलता तो वो कुछ मसल्स के साथ, ब्लड के साथ में बाहर आता है बॉडी से, तो इसको ही बोलते हैं मेंस्ट्रुएशन या फिर सेक्सुअल साइकिल, पीरियड्स के नाम से भी इसको जानते हैं, ठीक है। तो ये स्टार्ट किस एज में होता है, it will start from 12 to 14 year, ठीक है, ठीक है, 12 से 14 साल के बीच में फीमेल को स्टार्ट हो जाता है होना।
अब देखिए ये क्यों होता है, ब्रेक डाउन होता है, रिमूवल होता है inner thick soft lining of the uterus, उसके साथ में आपके ओवम बाहर आते हैं। इतनी बात आ गई समझ में। अब बात कर लेते हैं दो टर्म, एक होता है मेनार्क, एक होता है मेनोपॉज। मेनार्क एक ऐसी एज है जब पहली बार मेंस्ट्रुएशन होता है, उस टाइम को ही हम बोलते हैं मेनार्क, जो कि ऑलमोस्ट 12 से 14 साल के बीच में होता है। मेनोपॉज एक ऐसी एज है जब मेंस्ट्रुएशन होना बंद हो जाता है, ठीक है, उस एज को बोलते हैं, it's almost 45 to 50 year, इसको बोलते हैं menopause. I hope you got the point. अब देखिए बर्थ कंट्रोल मेथड, ये क्या होता है कि अगर if you don't want a baby, और बोल सकते हो कि if you want to control the birth, तो कौन-कौन से मेथड यूज किए जा सकते हैं। पहला तरीका होता है बैरियर मेथड। इसका बेस्ट एग्जांपल आप बोल सकते हो कि we create the barrier between the sperm and ovum, मतलब स्पर्म ओवम में जा ही ना पाए, ठीक है, तो इसलिए एक बैरियर क्रिएट कर देते हैं। दूसरा होता है आपका केमिकल मेथड। केमिकल मेथड में we can use the pills. Pills क्या होती है? दवाइयाँ। After getting it into ovum हम उसको डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, यूज द केमिकल्स, कुछ टैबलेट्स की मदद से, ठीक है। उसके बाद होता है आपका I U C D, okay, intra uterine contraceptive device. ये क्या होता है? इसको कॉपर टी के नाम से भी जाना जाता है। ये टी शेप की एक डिवाइस होती है, ये टी शेप की ऐसी कुछ डिवाइस होती है, इसको आप वजाइना के अंदर फिट कर देते हो, यहाँ पे कॉपर वायर होता है, जब स्पर्म आता है तो ये उसको डिफ्यूज कर देता है, या फिर बोल दो कि उसको डीएक्टिवेट कर देता है, मतलब उसको ख़त्म कर देता है उसकी पावर को, बस सीधी बात है। ये आई यू सी डी बोलते हैं, ये परमानेंटली फिट रहता है, ठीक है, copper T, it's very harmful also. Next होता है आपका सर्जिकल मेथड, इसको हम नसबंदी के नाम से भी जानते हैं। इसके अंदर क्या होता है, ट्यूबेक्टॉमी, मतलब ये फीमेल्स के अंदर होता है। फीमेल की जो आप, अ, फैलोपियन ट्यूब है उसको कट करके, ये मान लो फैलोपियन ट्यूब है, इसको कट करके यहाँ पे नॉट लगा दी जाती है, गांठ लगा दी जाती है। और वैस्क्टॉमी ये आपके मेल के अंदर होती है, इसके अंदर भी ऐसा ही होता है, आप जो स्पर्म डक्ट है उसको काट के नॉट लगा दी जाती है, तो जब प्रोड्यू-, प्रोडक्शन ही नहीं होगा तो बेबी प्रोड्यूस नहीं होगा। कुछ बीमारी होती है जो सेक्सुअली ट्रांसमिटेड हो सकती हैं, जैसे आपका एड्स हो गया। किस एड्स किस वायरस से होता है? आपका एच आई वी, जिसका नाम होता है ह्यूमन इम्यूनो डिफिशिएंसी वायरस से होता है। इसके अंदर डिफिशिएंसी, अ, जो होती है, इम्यूनिटी खत्म हो जाती है। दूसरी बीमारी होती है जिसको बोलते हैं सिफिलिस। सिफिलिस एक बैक्टीरियम बीमारी है जो किससे होती है? एक बैक्टीरिया से होती है, ठीक है। पालिडम करके एक बैक्टीरिया होता है, ठीक, ओके। अगर मैं पूरा नाम बताऊं इसका तो ट्रिपोनेमा पालिडम, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ ट्रिपोनेमा नेमा डैश पालिडम, पैलिडम, ओके। तो ट्रेपोनेमा पैलिडम के नाम से हम इसको बोल सकते हैं सिफिलिस। ये बैक्टीरियम बीमारी है जो कि क्या करती है, आपके रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स को इन्फेक्ट कर सकती है, इन्फेक्शन फैला सकती है। एक बीमारी होती है जिसको गोनोरिया बोलते हैं। गोनोरिया भी एक बैक्टीरियम बीमारी है जो इन्फेक्शन कॉज कर सकती है और ज़्यादा दिन तक रहे तो फीमेल के अंदर एक इनफर्टिलिटी, मतलब बच्चा पैदा नहीं होगा, ऐसी कंडीशन भी पैदा कर देती है। तो ये ऐसी बीमारियां जो सेक्सुअली ट्रांसमिटेड हो सकती हैं, इसलिए we should control on this disease. तो ये कंप्लीट चैप्टर था। If you like the video please subscribe करें। और एक बात और, पीडीएफ आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। धन्यवाद, thank you, thank you so much.